स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet number 19 के बारे में, जो इंग्लिश सब्जेक्ट की है, class 6 की। आज की डेट क्या है, 13/9/2021। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस वर्कशीट को शुरू करने से पहले बच्चों आप सभी को एक बात बता दूं, लास्ट वीक के जितने भी विनर्स रहे हैं सबकी वीडियोस हमारे चैनल पर पब्लिश हो चुकी है। यदि आप देखना चाहते हो तो वीडियो को क्या करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, इसमें लिंक है और वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा इस वीक का जो विनर है उसको गिफ्ट भी पार्सल किया जा चुका है बच्चों, ठीक है। कल शाम तक क्या है उनका गिफ्ट आराम से पार्सल हो चुका होगा, ठीक है बच्चों। मंडे को जब आप देख रहे होगे इस वीडियो को। और आप सभी को बच्चों एक बात और बता दूं, कॉन्टेस्ट अभी भी ओपन है, अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना और फुल वीडियो को वॉच करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे आपका हो क्या सके इस संडे को विनर लिस्ट में नाम आने में इजली से हो सके, ठीक है। आइए आगे देखते हैं क्या दिया गया lesson. How the dog found himself a master, यानी किस तरीके से डॉग ने क्या करा, अपने मास्टर को फाइंड किया। देखते हैं animal that live in the forest called wild, यानी वो एनिमल जो जंगल्स में रहते हैं, जंगल में रहा करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, वो वाइल्ड एनिमल कहलाते हैं। The animal that live with your या our house are called, ठीक है, पेट्स। जो एनिमल्स हमारे घर पे या हमारे हाउस में रहते हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों, पेट कहलाते हैं। इसके बाद बच्चों आगे क्या दिया गया है, इसमें बोला गया है animal that have been tamed and kept by humans work animal food source called the domestic animals, यानी कि वो एनिमल्स जो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं ह्यूमंस की, ठीक है। और जो ह्यूमन, जो ह्यूमंस के वर्क या फूड के सोर्स होते हैं वो कहलाते हैं डोमेस्टिक एनिमल। जैसे मिल्क देने के लिए हमारी गाय हो गई, ठीक है, गोट हो गया, बफेलो हो गई, तो ये सब क्या हमें फूड भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये डोमेस्टिक एनिमल्स कहलाएंगे। Like us all animals need shelter to live in, सभी एनिमल्स को ज़रूरत पड़ती है उनको शेल्टर्स में रहने की। A shelters protect them from heat, cold, rain, enemies and their shelter that are their homes, ठीक है। कहने का मतलब ये है जो शेल्टर्स है वो उन्हें क्या प्रोवाइड करती है, वो उन्हें हीट से बचाती है, कोल्ड से बचाती है, रेन से बचाती है। इसके अलावा बच्चों उनको एनिमीज से भी बचाती है, ठीक है, और उनके घर के जैसा काम करती है, ठीक है। Different animal live in different kind of homes, ठीक है। डिफरेंट टाइप के एनिमल्स क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट काइंड के होम्स में रहते हैं। तो चलिए देखते हैं नीचे क्या दिया गया है। तो बच्चों नीचे आगे क्या दिया गया है, आइडेंटिटी बच्चों आगे क्या दिया गया है, आगे दिया गया है identify the animal and write its name, tell whether it pet और एनिमल, वाइल्ड एनिमल, ठीक है। वो पेट हैं कि वाइल्ड एनिमल हैं, ये चीज़ बतानी है। तो देखो ये किसकी पिक्चर है बच्चों, ये है कैट की, तो ये क्या हो गया, is a cat is a pet, ठीक है। ये क्या हो गया, एक पेट। ये किसकी पिक्चर है बच्चों, फॉक्स की है, तो ये हो गया फॉक्स। और यहाँ पर आप लिख दोगे बच्चों, ठीक है, क्या लिख दोगे, ये वाइल्ड क्या है, वाइल्ड एनिमल है। इसी तरीके से ये क्या है बच्चों, डियर है, यानी कि भालू है, और ये भी क्या है, एक वाइल्ड एनिमल है, ठीक है। इसके बाद आगे देखो अगला क्या दिया गया बच्चों, ये क्या है, डॉग, ये क्या है, डॉग है। और ये क्या है हमारा, ये है पेट, ये क्या है? टाइगर है, T I G E R, tiger, ठीक है। और टाइगर भी क्या है बच्चों? वाइल्ड एनिमल है, ठीक है। इसके बाद क्या है बच्चों? ये है लॉयन। कौन है? लॉयन। और लॉयन क्या है? एक वाइल्ड एनिमल है। चलिए आगे देखते हैं बच्चों क्या दिया गया है। आगे दिया गया है कुछ मैचिंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 आपको क्या दे रहे हैं, देखो match the animal with their house, उनके हाउस के साथ एनिमल्स को क्या करना है? मैच करना है, ठीक है। जैसे हमारी काऊ क्या होगी? काऊ शेड में रहती है। रैट कहाँ रहता है बच्चों? रैट होल में रहता है, ठीक है। रैट कहाँ रहता है? रैट होल में रहता है, ठीक है। रैट का होल हो गया, आंट का ये हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या हो गया? आंट का आंट हिल्स हो गया। इसके बाद आगे आप देखोगे तो बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो हैन है बिल्कुल एंड में आपको दिख रहा होगा बच्चों, ठीक है। यहाँ कोप लिखा है, ये किससे मैच होगा? ये होगा बच्चों हैन से, ठीक है। हमारी स्क्रीन पे वो कम्प्लीटली आ नहीं पा रहा है तो हैन से मैच कर देना। इसके बाद बच्चों क्या हो गया आपका हॉर्स, हॉर्स के लिए क्या हो गया? स्टेबल हो गया। हॉर्स के लिए क्या हो गया बच्चों? स्टेबल हो गया। और ये जो डिन है ये किसके लिए हो गया? लॉयन के लिए हो गया, ठीक है। तो आगे आपकी वर्कशीट क्या होती है बच्चों? आगे आपकी वर्कशीट होती है यहीं पर समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश कर दिए। हो सकता हो इस बार का विनर, लक्की विनर वो आप हो जाओ, ठीक है। धन्यवाद बच्चों।